बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। Welcome to our channel cooking with Joy. आज फिर हाजिर हैं एक नई recipe के साथ। आज हमारे किचन में बन रहा है Bhuna Qeema, जो कि बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही मज़े का बनता है। तो चलें इसके Ingredients नोट कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए कीमा पाँच सौ ग्राम, दही हाफ कप, तीन टमाटर चाहिए हमें जिन्हें हमें बारीक चॉप कर लिया है, दो प्याज चाहिए मीडियम साइज़ के, इन्हें भी हमने बारीक चॉप कर लिया है, धनिया कट करके रख लिया है हमने, हाफ कप हमें ऑयल चाहिए और दो ग्लास हमें इसमें पानी चाहिए। तो जो स्पाइसेस यूज़ करने हैं वो नोट कर लेते हैं। वन टेबल स्पून हमें इसमें नमक चाहिए, वन टेबल स्पून इसमें हमें गरम मसाला चाहिए, वन टीस्पून इसमें हमें हल्दी चाहिए, one tablespoon red chilli powder और टू टेबल स्पून हमने इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट यूज़ किया है और दो हरी मिर्चों को हमने बारीक काट लिया है। तो चलें recipe को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में हम कीमा डालेंगे, प्याज डालेंगे अपने, फिर टमाटर डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, रेड चिली डालेंगे, रेड चिली पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे और गरम मसाला डालेंगे और दो ग्लास पानी ऐड कर देंगे। इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब फ्लेम को ऑन करेंगे। पहले इसे दो मिनट हाई फ्लेम पे बनाएंगे, उसके बाद इसे थर्टी मिनट्स के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे cook करेंगे ताकि हमारा कीमा गल जाए और पानी इसका ड्राई हो जाए। और साथ साथ बीच बीच में चम्मच चलाते रहेंगे। तो चलें मिलते हैं फिर आधे घंटे के बाद। देखिए व्यूअर्स, थर्टी मिनट्स हो चुके हैं।
साथ साथ मैं इसमें दस दस मिनट के बाद चम्मच चलाती रही हूँ। आपने भी इस तरह साथ साथ दस दस मिनट के बाद इसमें चम्मच चलाते रहना है। अभी भी इसको फाइव टू टेन मिनट्स और लगेंगे, फिर बिल्कुल हमारा पानी ड्राई हो जाएगा। देखिए व्यूअर्स, अब बहुत ध्यान से आपने उसका कवर उठाना है क्योंकि इसमें स्टीम जमा हो चुकी है और इसको साइड पे रख देना है। देखिए पानी बिल्कुल ड्राई हो गया है। अब हमने इसमें इस पॉइंट पे दही ऐड करना है। पहले अच्छे से हम इसको ऐसे दबा दबा कर टमाटर अपने मैश कर लेंगे। तो देखिए व्यूअर्स, हमारे सारे टमाटर अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम इसमें अपना दही ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को थोड़ा सा हाई करेंगे। दही हमारा अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। इसको अच्छे से हम स्टर फ्राई करेंगे। देखिए व्यूअर्स, दो मिनट हो गए हैं, हमारा कीमा भुनना शुरू हो गया है और आप देख सकते हैं कि ऑयल हमारा सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही इसको साथ साथ फ्राई करते रहेंगे टू थ्री मिनट्स तक। बहुत अच्छा सा बन जाएगा, ये मज़ेदार सा बनता है। अब हम इसमें अपनी हरी मिर्च ऐड करेंगे, थोड़ा सा धनिया ऐड करेंगे और आधा रख लेंगे गार्निशिंग के लिए। बस अब इसको दो मिनट ढककर पकाएंगे ताकि ऑयल बिल्कुल ऊपर आ जाए। हीट को बिल्कुल स्लो कर देंगे। तो देखें व्यूअर्स, हमारा दम कंप्लीट हो गया दो मिनट का। ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो गया है। अब इस पॉइंट पे फ्लेम ऑफ कर देंगे और अपने मज़ेदार भुने कीमे को डिश आउट करेंगे। तो आपको डिश आउट करके दिखाते हैं कि इसका फाइनल लुक कैसा आता है।
तो देखिए व्यूअर्स, तैयार है हमारा बहुत ही मज़ेदार Bhuna Qeema. इसे आप नान के साथ सर्व करें, पराठे के साथ करें या चपाती के साथ सर्व करें। मैंने इसे नान के साथ सर्व किया है और दही के साथ सर्व किया है। बहुत ही मज़े का बनता है ये, बिल्कुल बाज़ार स्टाइल का बनता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये recipe कैसी लगी। I hope आपको ये recipe पसंद आएगी। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये recipe कैसी लगी। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।